दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों topicwise daily 25 MCQs का हमने सीरीज स्टार्ट किया है। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में 25 प्रश्नों की एक क्लास हम कल दे चुके थे। आज की इस वीडियो में हम एम्पलीफायर पर आधारित टॉप 25 प्रश्नों का सॉल्यूशन करेंगे। वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक जरूर देखना। दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेवे। चैनल पर काफ़ी नोट्स आपके लिए उपलब्ध है और भी अपडेट और नोट्स आप तक पहुंचते रहेंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है, हमारा एंड्रॉयड ऐप जरूर डाउनलोड करें। ऐप में फ्री प्रैक्टिस टेस्ट और पेड वीडियो कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, आप उन्हें ले सकते हैं। इसी तरह के टेस्ट अटेम्प्ट करने को भी मिलेंगे। हमारे कोर्स में 100 से भी अधिक टेस्ट आपको फ्री मिलते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एम्पलीफायर पर 25 प्रश्नों का सॉल्यूशन करेंगे और विस्तार से आपको एक्सप्लेन करेंगे। साथ ही आप भी अपना उत्तर कमेंट करते रहें। कंप्लीट वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। आपका स्कोर क्या रहा, यानी 25 में से कितने आपने सही किए, मुझे लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताना। प्रश्नों का लेवल आपको कैसा लगा ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको सब कुछ अच्छा लगे तो वीडियो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों को शेयर ज़रूर करना, दोस्तों से भी चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करवाइए। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 आपकी स्क्रीन पर है और प्रश्न हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में है। उम्मीद करता हूं कि आप इसे आसानी से समझ पाएंगे। और इन सीरीज़ की मैं एक अलग से प्लेलिस्ट बना दूंगा, आप जब भी जुड़ेंगे बाद में भी देखना चाहेंगे तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर इन सभी टॉपिक्स के प्रश्नों को आप देख सकते हैं। नंबर 1 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ऑडियो एम्पलीफायर किस फ्रीक्वेंसी रेंज तक उपयोग किया जा सकता है? दोस्तों फ्रीक्वेंसी के आधार पर एम्पलीफायर का वर्गीकरण किया गया है। एसी में सबसे छोटा जो एम्पलीफायर होता है उसे ऑडियो एम्पलीफायर कहा जाता है और इसकी फ्रीक्वेंसी रेंज 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक होती है। दोस्तों एम्पलीफायर डीसी में भी होता है, लेकिन उसकी फ्रीक्वेंसी रेंज केवल 1 हर्ट्ज तक होती है। उसके बाद में हमारे radio frequency, intermediate frequency, ultra high frequency इस तरह के और भी आते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट ऑडियो फ्रीक्वेंसी का ही है। और एक दूसरा प्रश्न बनता है कैस्केड ऑडियो फ्रीक्वेंसी का। तो कैस्केड ऑडियो फ्रीक्वेंसी की जो रेंज होती है वो 16 हर्ट्ज से लेकर 16 किलो हर्ट्ज तक होती है। उम्मीद करता हूँ आपने अच्छे से इन प्रश्नों को समझा होगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, निम्न में से किसे एमीटर फॉलोवर भी कहा जाता है? यानी जिसमें कलेक्टर करंट एमीटर को फॉलो करती हो उसे एमीटर फॉलोवर कहा गया है। और कलेक्टर करंट के नाम से आप समझ गए होंगे, कॉमन कलेक्टर को एमीटर फॉलोवर भी कहा जाता है, यानी कॉमन एमिट, कॉमन कलेक्टर का दूसरा नाम है एमीटर फॉलोवर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा एक वोल्टेज एम्पलीफायर नहीं है? देखो, अगर अपन वैसे एम्पलीफायरों के प्रकार की बात करें तो एम्पलीफायर को वोल्टेज एम्पलीफायर, करंट एम्पलीफायर और पावर एम्पलीफायर भी कहा जाता है। पावर एम्पलीफायर में तो आगे प्रकार ए, बी, सी और ए बी भी हो जाता है। तो कुल मिलाकर वोल्टेज और करंट के आधार पर हम बात करें तो उस एम्पलीफायर को कभी वोल्टेज एम्पलीफायर की तरह उपयोग में नहीं ले सकते जिसकी गेन इकाई से कम हो, है ना। देखो, एम्पलीफायर का काम क्या होता है? इनपुट सिग्नल को बढ़ाकर आउटपुट में अधिक सिग्नल प्रदान करना। जिसकी गेन इकाई से कम है तो वो कहाँ सिग्नल को एम्पलीफाई कर रहा है, वो तो अटेन्यूएट कर रहा है, यानी सिग्नल उल्टा उसका तो कम हो रहा है। तो उसको कभी भी वोल्टेज की तरह, एम्पलीफायर की तरह काम में नहीं लेंगे जिसकी वोल्टेज गेन इकाई से कम हो। इकाई से कम वोल्टेज गेन जो है वो कलेक्टर की होती है, पूरा मतलब कॉमन कलेक्टर की होती है, ठीक है। कॉमन एमीटर तो सर्वाधिक काम में हम लेते आए हैं, और कॉमन बेस ऐसा है कि इसकी वोल्टेज गेन सर्वाधिक होती है, तो ये तो वोल्टेज एम्पलीफायर के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त माना जाएगा। अभी हमारा ऑप्शन यहाँ पर सी रहेगा, कॉमन कलेक्टर जो है वो कभी वोल्टेज एम्पलीफायर की तरह काम में नहीं लिया जा सकता। क्यों? क्योंकि इसकी वोल्टेज गेन इकाई से कम है। हाँ, अगर इनमें से ये ऑप्शन होता ना कि वोल्टेज एम्पलीफायर के लिए मतलब सबसे अधिक बेटर कौन है, तो फिर कॉमन बेस आता। नंबर दो पर कॉमन कलेक्टर है, सॉरी कॉमन एमीटर है, कॉमन कलेक्टर का कोई यूज नहीं है। आगे देखो, कॉमन बेस एम्पलीफायर को की भांति कभी भी उपयोग नहीं किया जा सकता। अब देखो, कॉमन बेस की जो करंट गेन होती है ना, वो इकाई से कम होती है। इसका मतलब ये कभी करंट एम्पलीफायर नहीं बन सकता। मतलब सीधी सी बात है, करंट को एम्पलीफाई नहीं करता है, और जब करंट को एम्पलीफाई नहीं करेगा तो कभी भी करंट एम्पलीफायर ये नहीं बन सकता। करंट एम्पलीफायर के रूप में सबसे बेस्ट कौन है? कॉमन कलेक्टर, क्योंकि इसकी जो करंट गेन होती है वो गामा होती है। कॉमन एमीटर भी ठीक ठाक है क्योंकि इसकी करंट गेन बीटा होती है। लेकिन कॉमन बेस जो होता है इसकी तो करंट गेन अल्फा होती है, और हम सब जानते हैं अल्फा का मान इकाई से भी कम होता है। सो कॉमन बेस एम्पलीफायर कभी भी करंट एम्पलीफायर के रूप में काम में नहीं लिया जा सकता। अगला प्रश्न, कॉमन बेस एम्पलीफायर की सर्वाधिक जो है वो क्या होती है? तो मैंने अभी बताया, कॉमन बेस की वोल्टेज गेन सर्वाधिक होती है, करंट गेन इकाई से ही कम होती है, पावर गेन ठीक ठाक है। क्यों? क्योंकि वोल्टेज गेन ज़्यादा हो गई ना तो पावर तो V into आई से होती है, power gain is equal to voltage gain into current gain. ठीक है, तो कॉमन बेस की वोल्टेज गेन सर्वाधिक है। अगर न्यूनतम क्या है ये पूछे ना तो फिर करंट गेन न्यूनतम होती है। ठीक है, वैसे ये सबका याद रखना, मैंने एक एक करके आपको सबका लगभग करवाया हुआ ही है। अगला प्रश्न है, एम्पलीफायर में इनपुट और आउटपुट कपलिंग कैपेसिटर का उद्देश्य क्या है? यानी एक कैपेसिटर तो यहाँ पर लग गया सी वन, ठीक है, जो बेस की तरफ जा रहा है, और एक कैपेसिटर यहाँ पर लगता है जो सी टू कहलाता है, है ना। तो ये तो है इनपुट, ये है आउटपुट। इन दोनों का पर्पज पूछा है। देखो यहाँ पर हम इनपुट आउटपुट के लिए ट्रांजिस्टर को स्टार्ट करने के लिए बाइसिंग देते हैं। बाइसिंग किससे दी जाती है? डीसी से। तो ये डीसी केवल ट्रांजिस्टर को सक्रिय क्षेत्र में लाने के लिए काम में ली जाती है। सिग्नल एम्पलीफाई करने में इस डीसी का कोई रोल नहीं होता है, इसलिए ये डीसी कहीं सिग्नल में एंटर ना हो जाए, वहाँ इसको इन्वॉल्व नहीं होना है। उसी को प्रिवेंट करने के लिए वो दोनों कैपेसिटर लगाते हैं। ठीक है, ये उत्तर यहाँ पर अपना सही रहेगा, डीसी बाइसिंग में सिग्नल के प्रवेश को रोकना। अगला जो हमारा प्रश्न है, कॉमन एमीटर एम्पलीफायर में एमीटर प्रतिरोध के समांतर में संयोजित उस कैपेसिटर को क्या कहा जाता है?
देखो यहाँ पर एमीटर रजिस्टर लगता है और इस एमीटर रजिस्टर के पैरेलल में यहाँ पर एक कैपेसिटर लगता है जिसको सी ई बोला जाता है और इसको बोलते हैं बाईपास कैपेसिटर। ये एमीटर परिपथ के प्रतिरोध को कम करने के लिए होता है, pass to AC block to DC करता है, यानी एसी को कम प्रतिरोध वाला मार्ग उपलब्ध करवाता है जिससे करंट बाईपास होता है। इस कैपेसिटर का नाम है bypass capacitor. Input capacitor C one होता है जो बेस में संयोजित होता है, आउटपुट कैपेसिटर सी टू होता है जो कलेक्टर में संयोजित होता है, और इसी का नाम कपलिंग कैपेसिटर होता है जिसको सी सी बोल सकते हो, कपलिंग कैपेसिटर। अगला प्रश्न है class B push pull amplifier की एफिशिएंसी कितनी होती है? काफ़ी अच्छा है। देखो वैसे तो सभी वर्गों की एफिशिएंसी अगर आप याद रखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Class B push pull amplifier की दक्षता 78% होती है। वैसे सबसे अधिक दक्षता क्लास सी की होती है और उसकी भी 78.5% के आसपास ही होती है। क्लास बी पुश पुल में क्या है कि Q1 और Q2 नाम के दो ट्रांजिस्टर काम में लेते हैं, एक पुश करता है एक पुल करता है, तो इनपुट जो है वो आउटपुट में ईजिली चली जाती है, इसलिए एफिशिएंसी बढ़ जाती है। लेकिन साधारण वर्ग बी अगर है तो उसकी दक्षता 50 से 60% के बीच ही होगी। वर्ग ए की अगर मैं बात करूं तो 35% से लेकर 50% तक दक्षता होती है। अभी आपको सी उत्तर के साथ ही रहना है, जिनका भी सी कमेंट्स आ रहा है तो वो बिल्कुल सही आ रहा है। अगला प्रश्न अपनी स्क्रीन पर है कि कॉमन एमीटर एम्पलीफायर में प्रतिरोधक आर ई का क्या उद्देश्य है। देखो अभी मैंने बताया कि यहाँ पर एक प्रतिरोधक लगता है, ये वाला, इसको आर ई बोलते हैं, और इसके समांतर में यहाँ एक कैपेसिटर लगता है सी ई, ये एमीटर बाईपास कैपेसिटर है। और अब यहाँ पर आर ई का उद्देश्य पूछ रहा है, तो इस आर ई का उद्देश्य है आई सी में ताप परिवर्तन का प्रभाव न्यूनतम करना, यानी कलेक्टर करंट में ताप के परिवर्तन से जो प्रभाव पड़ता है ना वो कम हो जाए, क्योंकि ताप के साथ कलेक्टर धारा सबसे ज़्यादा प्रभावित होती है। ठीक है, इसीलिए भौतिक रूप से एमीटर को सब, इसको कलेक्टर को सबसे बड़ा रखा जाता है ट्रांजिस्टर में। ए ऑप्शन के साथ हम जाएंगे यहाँ पर। अगला प्रश्न है क्लास ए एम्पलीफायर का चालन कोण कितना होता है, यानी ये कंडक्शन कब स्टार्ट करता है। तो ये तो आप चारों का ही अगर याद रखें तो बेटर रहेगा।
पेपर में किसी एक का तो ज़रूर आएगा। तो क्लास ए का 360 डिग्री चालन माना जाता है, यानी इस तरह से होता है, ठीक है, मतलब एक चक्कर के बाद शुरू करता है, ठीक है, सॉरी इस तरह से होता है एक चक्कर के बाद। और क्लास बी जो होता है उसका 180 डिग्री का है, ठीक है, और क्लास सी और क्लास ए बी का जो है वो इन दोनों के बीच का होता है। सभी का आप अगर याद रखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अभी सी ऑप्शन के साथ आपको जाना है। ए का 360 होता है, बी का 180 होता है, यानी 180 डिग्री चालन होता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, न्यूनतम विकृति किस एम्पलीफायर में होती है, यानी आउटपुट में मिनिमम डिस्टॉर्शन कौन देगा? ये विकृति वाला तो शायद आप सभी अच्छे से जानते ही होंगे। दक्षता और डिस्टॉर्शन, एफिशिएंसी और डिस्टॉर्शन यानी दक्षता और विकृति, ये दोनों एक जैसे होते हैं। जिस एम्पलीफायर की दक्षता कम होती है उसकी विकृति भी कम होती है, यानी वो वैसे सूटेबल हो जाता है। फिर दक्षता तो कम है ठीक है, लेकिन आउटपुट ज़्यादा विरूपित भी नहीं होता, अच्छा आउटपुट मिलता है। तो सबसे कम दक्षता क्लास ए एम्पलीफायर की है, इसलिए सबसे कम विकृति भी क्लास ए एम्पलीफायर में होती है। सर्वाधिक विकृति और सर्वाधिक दक्षता की अगर हम बात करें तो वो क्लास सी एम्पलीफायर में होती है, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है। दिल्ली METRO 2020 में भी आया था, UPPCL में आ चुका है, Rajasthan technical helper में पिछली बार इलेक्ट्रॉनिक्स में इसी तरह के प्रश्न आए थे। competition exam की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है। अगला प्रश्न, 50 हर्ट्ज फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी वाले एम्पलीफायर में सेकंड हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, वेरी सिंपल क्वेश्चन बोल दूं आपको मैं। पहली बात तो ये ध्यान रखो, हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के इंटीग्रल होती है, यानी उसके पूर्णांक में होती है हमेशा। पूर्णांक का मतलब सेकंड हार्मोनिक्स की पूछ रहा है, 50 को 2 से मल्टीप्लाई कर दो, उत्तर आ जाएगा 100 हर्ट्ज। सेकंड हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी कितनी है? 100 हर्ट्ज है। अगर थर्ड हार्मोनिक्स की पूछ लेता तो 50 को 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 150 आ जाता, ठीक है। हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करना मतलब जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है उसको मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है, मुझे लगता है अच्छे से उत्तर दे पाओगे। अगला प्रश्न है, क्लास बी एम्पलीफायर का क्यू पॉइंट कहाँ होता है? देखो ये अच्छा प्रश्न है। जो चारों एम्पलीफायर है, class A, class B, A B और सी, इन सभी का तो आप चालन का कोण याद रखें, साथ ही इन सभी में क्यू पॉइंट की स्थिति को ध्यान रखें। देखो क्यू पॉइंट कैसे निकाला जाता है। क्यू पॉइंट निकालते हैं वीसीसी और आईसी, कलेक्टर करंट वोल्टेज के आधार पर अगर लेखें तो फिर अपन इस तरह से मानते हैं, यहाँ पर वीसीसी और यहाँ पर आईसी मानते हैं। इन दोनों को मिलाने वाली जो लाइन होती है इसको बोलते हैं डीसी लोड लाइन। ठीक है, वैसे तो क्यू पॉइंट की सर्वोत्तम स्थिति होती है लोड लाइन का मध्य भाग, ठीक है, जो कि क्लास ए एम्पलीफायर में हमें प्राप्त भी होता है। क्लास बी जो है ना उसमें कट ऑफ पॉइंट के आसपास होता है, क्लास सी में कट ऑफ पॉइंट के थोड़ा ऊपर होता है और ए बी में कट ऑफ के नीचे होता है, ए में लोड लाइन के मध्य भाग में होता है। ये काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं और इनको अगर आप अच्छे से कवर अप करें तो ज़्यादा सही रहेगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, सिग्नल का परिमाण बढ़ाने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो इसमें तो कोई डाउट नहीं है, एम्पलीफायर ही आएगा। ऑसिलेटर दोलिंतर है हिंदी में, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने के काम आता है। रेक्टिफायर एसी टू डीसी करता है और फिल्टर जो है वो पल्सेटिंग डीसी को शुद्ध डीसी करता है। ठीक है, एम्पलीफायर कर देना, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। और आगे एम्पलीफायर अनुप्रयोगों के लिए एक ट्रांजिस्टर को निम्न में से किस क्षेत्र में प्रचालित होना चाहिए? देखो सिग्नल को एम्पलीफाई एक ट्रांजिस्टर तभी करता है जब वो एक्टिव मोड में हो, ना तो कट ऑफ मोड में काम करेगा ना सैचुरेशन मोड में काम करेगा। और एक्टिव मोड में ट्रांजिस्टर की क्या भाग होता है कि पहला जंक्शन फॉरवर्ड में, दूसरा जंक्शन रिवर्स में। पहला जंक्शन होता है बेस और एमीटर के बीच में, दूसरा जंक्शन होता है बेस और कलेक्टर के बीच में। ठीक है, कट ऑफ मोड में दोनों जंक्शन जे वन और जे टू रिवर्स में होते हैं, सेचुरेशन में दोनों जंक्शन फॉरवर्ड में होते हैं। अभी आपका बी ऑप्शन रहेगा, एक्टिव मोड में ट्रांजिस्टर प्रचालित होना चाहिए। अटेन्यूएटर क्या होता है, उसका काम क्या है? देखो अटेन्यूएटर एम्पलीफायर का जस्ट अपोजिट होता है। एम्पलीफायर क्या करता है, सिग्नल के आयाम की वृद्धि करता है, ये सिग्नल के आयाम में कमी करता है। ठीक है, reduce the signal amplitude, signal के आयाम में कमी करना। यानी एम्पलीफायर अटेन्यूएटर एक दूसरे के विपरीत कार्य करते हैं या इनके जो अपोजिट है वो वर्क है वो अपोजिट होता है। अगला प्रश्न है, कॉमन बेस एम्पलीफायर का इनपुट प्रतिरोध कितना होता है? इसमें तो देखो ऑप्शन ही नहीं दे पाया है ना।
एक ही ऑप्शन दिया है और वही उत्तर है। कॉमन बेस का इनपुट प्रतिरोध बहुत कम होता है, ठीक है। क्यों होता है? क्योंकि इसमें इनपुट जो है वो एमीटर और बेस के बीच देते हैं। एमीटर बेस पहला जंक्शन है, ट्रांजिस्टर का पहला जंक्शन हमेशा फॉरवर्ड में होता है और फॉरवर्ड प्रतिरोध कम होता है। अगर कॉमन बेस का आउटपुट प्रतिरोध पूछे तो वो वेरी हाई होता है, यानी बहुत अधिक होता है। क्यों? क्योंकि इसका आउटपुट बेस और कलेक्टर के बीच होता है। जंक्शन टू हो गया, जंक्शन टू रिवर्स में होता है और रिवर्स में प्रतिरोध अधिक होता है। अगला प्रश्न है, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के साथ कौन सी कपलिंग न्यूनतम इंटरफेरेंस देगी? देखो इंटरफेरेंस कब आएगा, व्यवधान कब आएगा? जब बीच में कोई डिवाइस हो। अगर डायरेक्ट कपलिंग लगा देंगे तो क्या कोई इंटरफेयर करेगा? तो कोई हस्तक्षेप कब करेगा? जब रजिस्टर कैपेसिटर लगा हो, जब ट्रांसफार्मर लगा हो, जब कोई इम्पीडेंस मैचिंग के लिए लगाया गया हो। जब हमने कुछ लगाया ही नहीं, दो ट्रांजिस्टर को ही आपस में जोड़ दिया हो, तो फिर काय का डिस्टॉर्शन आएगा, है ना। जैसे कैस्केड एम्पलीफायर में होता है, दो ट्रांजिस्टर आपस में ही जुड़े होते हैं, उनमें डायरेक्ट कपलिंग होती है, ठीक है। बी उत्तर सही रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा किसी पावर एम्पलीफायर का प्रकार नहीं है? ये तो बहुत ही सिंपल है, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, है ना। क्लास एफ नाम से कोई एम्पलीफायर नहीं होता है। कौन कौन सा है? ए, बी, सी और ए बी, ठीक है। बहुत ही इजी है, इसमें तो ज़्यादा कन्फ्यूजन है ही नहीं। अगला प्रश्न, एक एम्पलीफायर की शक्ति ज्ञात कीजिए यदि उसकी पावर गेन बीस और पावर आउटपुट इकाई हो, सॉरी एक वाट हो। देखो गेन होता है आउटपुट बटे इनपुट, ठीक है। जब इनपुट ज्ञात करना है तो क्या करेंगे, आउटपुट में गेन का भाग दे देंगे, यानी एक बटा बीस, ठीक है। एक बटा बीस को आप सॉल्यूशन करके देखें, आपका उत्तर आएगा पचास मिली वाट, ठीक है। कैसे आएगा कैलकुलेशन कर लीजिए, जीरो पॉइंट जीरो पाँच वाट आ रहा है, ठीक है। अगर इसको मिली में कन्वर्ट करना है तो एक हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे। जब मिली लगाते हैं तो हज़ार से मल्टीप्लाई करना है, मिली हटाते हैं तो हज़ार से भाग देना होता है। ए ऑप्शन सही रहेगा, पचास मिली वाट आपका यहाँ पर उत्तर आ जाएगा। अगला प्रश्न, मल्टी स्टेज एम्पलीफायर है, 125 वोल्ट आउटपुट देता है, प्रत्येक स्टेज की गेन पाँच है, इनपुट वोल्टेज ज्ञात कीजिए। सॉरी मल्टी स्टेज में भी तीन स्टेज वाला है ये, है ना भाई। इसने स्टेज तो नहीं बताई ना कितनी है।
तो मल्टी स्टेज में तीन स्टेज आप मानकर चलें। देखो ओवरऑल गेन क्या पूछ रहा है ये, प्रत्येक स्टेज की गेन पाँच है, ठीक है। तो आपको इसका इनपुट बताना है, क्या करना है, आउटपुट में पाँच का भाग दो, ठीक है, जो बचेगा उसमें फिर पाँच का भाग दो। अब आपको जो भी प्राप्त होगा वो पहले का इनपुट है, ठीक है। उत्तर आएगा पाँच वोल्ट। देखो मैं बताता हूँ, हमने पहले एम्पलीफायर को पाँच वोल्ट दिया, इसकी गेन कितनी थी पाँच, तो इसने आउटपुट कितना कर दिया पच्चीस। लेकिन ये पच्चीस अगले के लिए क्या था, सेकंड स्टेज के लिए इनपुट था। सेकंड स्टेज ने इस पच्चीस को पाँच गुना कर दिया, ठीक है। तो ये आपका कितना हो गया आउटपुट में एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो ये एक, दो और तीन, ठीक है, डी उत्तर आ जाएगा, एक सौ पच्चीस वोल्ट का हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वर्ग बी एम्पलीफायर में कलेक्टर करंट कितने करंट के लिए प्रवाहित होते हैं, कितने चक्कर के लिए प्रवाहित होती है। ये तो सिंपल सा ही है, वो डिग्री वाले को चेंज करके दे रहे हैं। क्लास बी का चालन कितने में होता है, एक सौ अस्सी डिग्री में, और एक सौ अस्सी डिग्री जो है वो आधे चक्कर के बराबर होता है। अपना यहाँ पर सी उत्तर सही हो जाएगा। ये प्रश्न तो वो कंडक्शन एंगल वाला जो पूछा था उसी के जैसा है, बस लैंग्वेज बदल दी इसमें और ज़्यादा अलग से कुछ भी नहीं है। अगला प्रश्न है, एक वोल्टेज एम्पलीफायर में क्या होता है। देखो भाई, एम्पलीफायर वही होता है जिसकी आउटपुट इनपुट से हमेशा अधिक हो, है ना। सी उत्तर होगा, output voltage is higher than input. भाई वोल्टेज एम्पलीफायर हो या करंट एम्पलीफायर हो, आउटपुट जो है वो इनपुट से अधिक होगी तभी तो उसने एम्पलीफाई किया ना, अदरवाइज तो वो अटेन्यूएटर हो गया। आउटपुट वोल्टेज इनपुट से अगर कम हो तो वो फिर एम्पलीफायर नहीं, अटेन्यूएटर बन जाता है। अगला प्रश्न, एम्पलीफायर के रूप में सबसे अधिक कौन सी कॉन्फ़िगरेशन काम में लेते हैं? तो बहुत सिंपल है, हम सभी जानते हैं, कॉमन एमीटर काम में लेते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी current gain, voltage gain, power gain तीनों इकाई से अधिक है और संचालन 180 डिग्री फेज अंतर पर होता है। कॉमन कलेक्टर की कमी क्या है? वोल्टेज गेन इकाई से कम। कॉमन बेस की कमी क्या है? करंट गेन इकाई से कम, इसलिए इनका उपयोग ज़्यादा नहीं किया जाता है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा एक इन्वर्टर है? इन्वर्टर को बोलते हैं व्युत्पन्न करना। व्युत्पन्न यानी 180 डिग्री आउट ऑफ देना।
180 डिग्री का फ़ेज़ डिफरेंस कॉमन एमीटर में होता है। ठीक है, तो बस दोस्तों यही थे आज के 25 प्रश्न। वीडियो कंप्लीट देखना। अब आपका स्कोर मुझे कमेंट करके बता देना। कंप्लीट देखने में आपने कमेंट किए, साथ में चले गए हैं, लास्ट में कमेंट करना इसका, ताकि वो सेव रहे और मैं इसको देख पाऊँ अच्छे से। पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।